दिब्रदेश के मूरेना जीले में फैक्टरी में इसे घंदा पानी टेंकरों में भरने के बाद नदियों में छोड़ा जाता है जिसका आया दिन मशलियों और जानवरों की मौत के रूप में ये मामला सामने आता है लेकिन उसके बावजुद भी प्रशासन के द्वारा कोई भी भी कारवाही नहीं की गई एक ऐसा ही मामला छोंधा नदी के पास देखने को मिला जहां फैक्टरी का गंदा पानी केमिकल युक्त नदी में डाला गया है जिस कारण पानी पीने से पांच भैसों की मौत हो गई है जानकार के अनुसार बता दे कि करूआ घाओं का चरव कि परणुआ को मौत हुए है और गेराज गुर्जर की एक भैस की मौत हुई है तो महीं कुल पांच भैसों की मौत होना पताई गई है सूचना मिलने के बाद बामौर S.D.O.P. और और नुराबाद धाना प्रभारी भी मौक्यों पहुँचे और और मौत भैसों को जैसीव प्रशासनिक अधिकारी, या प्रशासन द्वारा कोई कारवाही नहीं की गई है, फैक्क्री मालिक के द्वारा देराज टेंकरों की साहता से गंदा पानी नदी में छोड़ा जाता है, इससे पहले भी करीब एक सिकड़ा गायों की मोते हो चुकी थी, उसके बावजूद भी प्रिश्वासन के द्वारा कोई भी कदम नहीं उठाया गया था जिसके बाद आज ये मंगलवार को दोपहर पांच भैसो की केमिकल का पानी पीने से मौत हो गई फिलहाल प्रिश्वासन के दिकारी मौके पहुंचे और पूरे मामली की जांच में जुटे हुए हैं पांच भैस कतम हो गई साथ का से केमिकल बिलावारी फ्रेक्री में थे केमिकल आता हमने पर 20 साल मने तोस्वी मनने जे कई थी इन बहुंच बाद आपको टेमपास कलन दो वाई पर नहीं जे तो सर यह हमारा कुछ नहीं है वो तो सरकार का हो गया सब कि पांच वेस्टी कि दो मेरी थी एक मेरी थी ने जूट नहीं बोलूँगा मैं एक मेरी थी चार उसकी थी तीन वेरा गुनाथ अभी हमें ग्रामेडो ने जैसा बताया कि यहां पे जो इंडस्ट्रियल वेस्ट है उसकी वज़ा से पानी प्रदूशित होता है और अभी जो बैसों की बाड़ी मिली है इंके अकॉर्डिंग यह जो बैस है इंके मित्यू ऐसे जहिले पानी को पीने के वज़ा से हुई है तो हमने वेटनरी डॉक्टर्स को बुलाया है बैसों का पोश्टमार्टम किया जाएगा और पानी का सेंपल लिया जाएगा और इसकी जो रिपोर्ट होती है उस आदार पर फिर कानूनी करवाई करीज़ेगे मुरेना से देवेंद्र सिहा राजपुत की अरबाट